स्वतंत्रता सेनानी और बिहार की पूर मंद्री मुनिश्वर अप्रसाथ सिंग पज्टत में विलीन हो गए वो 95 साल के थे राजकिय सम्मान के साथ उन्हें अंतिम विदाई तो दे दी गई है लेकिन जीते जी उन्हें सिर्फ और सिर्फ उपेक्षा मिली भूल माला गाजे बाजे और राजकिय सम्मान के साथ मुनिश्वर बाबू के अंतिम विदाई हो गए एक बड़ी हस्ति की बड़ी साधगी के साथ विदाई अंतिम व्यात्रा में पूरा गाउं उम्डा वो लोग भी शामिल हुए जो मुनीश्वर बाबू की मुश्किल की घड़ी में कभी उनके साथ खड़े नहीं दिखे मुनीश्वर प्रसाथ सेंग बिहार के पूर्व बिजली मंत्री थे इतना ही नहीं महनार विधान सभा से चार बार विधायग भी चुने गए थे इसनाते राज के सम्मान के साथ अंतिम विधाई तो उनका हक था लेकिन यहां सवाल ये कि जिस व्यक्ति ने हमें आजादी दिलाने के लिए अंग्रेजों से लोहालिया कई बार जेल गए और जिसे अंग्रेज दारुगा की हत्या के जुर्म में फासी की सजा तक सुनाई गई थी उन्हें जीते जी सिर्फ और सिर्फ उपेक्शाही मिली जिसे जिन्दगी में मुफलसी और तंग्हाली के बीच इमानदार मंत्री होने का इनाम मिला उसे दुनिया से रुखसत करते हुई राज के सम्मान देने से जिम्मेदारी क्या पूरी हो जाती है आजादी की लड़ाई और करांतिकारी सेना के अंतिम में खेलारी थे उन्हें सर्वावू और आजीवन उन्होंने समाजवादी आंदोलन काव को बढ़ाने का अगरीबों की सेवा करने का देश-प्रदेश की सेवा करने का उन्होंने काम किया लेकिन अंतिम चरन में उन्हें उपेच्छा हुई सरकार के दोरा प्रसाशन के दोरा कोई पूछा नहीं अदिवंगत हो गए लेकिन आजीवन उन्होंने इमानदारी, सच्जाई, करमचता और साहस का उन्होंने परिचय दिया मनीश्वर बाबू पिछले धाई साल से बिमार चल रहे थे, अच्छे इलाज के लिए परिवार के पास पैसे तक नहीं थे लिहाजा छोटे से नर्सिंग होम में उनका इलाज चल रहा था, लेकिन तब उनकी चिंता खिसी को नहीं हुई तब सरकार को ये याद भी नहीं आया, कि एक स्वतंतरता सैनानी, प्रदेश के पूर मंत्री को उनकी मदद की दरकार है, जिसने हमारे लिए अपना जीवन दाव पर लगा दिया, उसे जीवन देने के लिए एक छोटी सी पहल की जाए लोगों के बीच आज ये धारना बन गई है कि राजरीती में लोग इसलिए जाते हैं ताकि वो बिरोक्रेसी पर अपना धौस जमा सकें, मंत्री बन कर अपनी साथ पीडियों के लिए संपत्ति अरजित कर सकें और पूरे ठाट बात के साथ जीवन जी पाएं, लेकिन मुनीश्वर बाबु की इमानदारी ने उन्हें इन सब की इजाज़त नहीं दी लिहाजा गरीबी और तंगहाली में उनका जीवन सिसकता रहा, जीवन भर वो आदर्शों पर चलते रहें, नैतिक मूलियों से कभी समझोता नहीं किया अपने लिए कुछ नहीं किये सरकार चाहे जिस्विपाटी की हो अपने कोरे वाइदों से उपर उठ कर शायद ही कोई काम करती है जीते जीर उपेट्शा और मरने के बाद सम्मान, क्या यही हमारे देश की पहचान है समय के लिए हाजिपुर से विनैकुमार